तो दोस्तों Airtel 5G plus को आप अपने किसी भी Airtel 4G SIM के अंदर एक्टिवेट करके अपने किसी भी 4G phone में 5G speed को पा सकते हैं। यानी कि आप अपने किसी भी 4G handset के अंदर 5G internet speed का मजा ले सकते हैं अगर आप Airtel 5G plus को अपने किसी भी Airtel 4G SIM के अंदर एक्टिवेट कर लेते हैं। तो उसी के बारे में मैं आज आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना। और अगर दोस्तों अगर आप जियो यूजर है तो भाई थोड़ा सा वेट कर लो, क्योंकि अगली वीडियो में जियो के लिए भी जो है Jio 5G speed VPN आने वाला है, उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सो गाइज यहाँ पर न्यू APN setting दिखाने से पहले मैं आप लोगों को इसका डिफ़ॉल्ट इंटरनेट स्पीड यहाँ पर चेक करवा देता हूँ। तो अब गाइज हमें यहाँ पर न्यू APN setting जो 5G plus के लिए सेटिंग है उसको करने के लिए सबसे पहले हमें हमारे फ़ोन की सेटिंग में चले जाना है। यहाँ पर हमें हमारे मोबाइल नेटवर्क पर क्लिक करना है। यहाँ पर सिम जो एयरटेल की सिम आपकी लगी उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर नीचे आना है और एक्सेस पॉइंट नेम आपको दिख रहा है, इसके ऊपर हमें टैप करना है। जैसे यहाँ पर टैप करेंगे तो ऊपर आपको एक प्लस का आइकन दिखेगा या फिर न्यू APN का ऑप्शन मिलेगा, उसके ऊपर हमें क्लिक करना है। तो यहाँ पर हमारे सामने न्यू APN ओपन होकर के आ जाएगा। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर नाम फिल करना होगा। तो नेम के अंदर हमें यहाँ पर लिखना होगा Airtel 5G, जिसके अंदर ए जो है कैपिटल है और जी कैपिटल रहेगा। उसके बाद में यहाँ पर नीचे आ जाता है APN। तो APN के अंदर आपको 5G net लिखना है जो कि टोटली स्मॉल लेटर के अंदर है। उसके बाद में हमारा आ जाता है प्रॉक्सी। तो प्रॉक्सी को हम नॉट सेट रहने देंगे, पोर्ट को नॉट सेट रहने देंगे। यहाँ पर यूज़र नेम के अंदर हमें लिखना है Airtel 5G network. उसके बाद में पासवर्ड को नॉट सेट रहने देना है। उसके बाद में आ जाते हैं हम सर्वर पे। तो सर्वर पे आपको लिखना है W W dot Airtel dot in, जैसा मैंने लिखा है सेम वैसे ही आपको लिखना है। यहाँ पर एम सी एस सी पे आ जाते हैं तो इसको नॉट सेट रहने देना है, एम एस प्रॉक्सी को नॉट सेट रहने देना है, एम एस पोर्ट को नॉट सेट रहने देना है। और जो एम सी सी और एम एन सी है ये आपका एक बाय डिफ़ॉल्ट एरिया कोड है, इसको आपको बिल्कुल भी छेड़छाड़ नहीं करना है, ऐसा कैसे रहने देना है। उसके बाद में आता है ऑथेंटिकेशन टाइप। तो यहाँ पर आपको पी ए पी और सी एच ए पी को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आ जाता है APN प्रोटोकॉल। तो APN प्रोटोकॉल के ऊपर हमें यहाँ पर ये बाय डिफ़ॉल्ट IPv4 या 6 रहता है, तो I P V four slash I P V six पे हमें इसको सेट कर देना है। और सेट करने के बाद में APN रोमिंग प्रोटोकॉल, तो रोमिंग APN प्रोटोकॉल को भी I P V four slash I P V six पर सेट कर देना है। उसके बाद हमारी आ जाती है यहाँ पर most important setting B R R, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग।
तो most important setting BRR को देखने से पहले अगर आपको ये वीडियो जरा भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर से कर दे।
अपने दूसरे 4G फ्रेंड्स के साथ में इसको शेयर कर दें और चैनल के ऊपर अगर पहली बार आए हैं तो इसी तरह की और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। तो चलिए अब हम देख लेते हैं हमारी जो इंपॉर्टेंट सेटिंग है बीआरआर, उसके बारे में।
तो यहाँ पर बी आर आर सेटिंग को काफ़ी ध्यान से देखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है दोस्तों। तो चलिए हम यहाँ पर बी आर आर के ऊपर क्लिक करते हैं। ये नॉट स्पेसिफाइड के ऊपर क्लिक रहेगा तो ये क्लिक हमें हटा देना है और एल टी ई के ऊपर सबसे पहले हमें यहाँ पर टिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पर मैं एल टी पर टिक कर देता हूँ, नॉट स्पेसिफाइड पर से हटा देता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर हमारा आ जाता है H S P A P, इसको सिलेक्ट करना है, एच एस पी ए इसको करना है, H S U P A इसको सिलेक्ट करना है, जी पी आर इसको सिलेक्ट करना है। उसके बाद में one X R T T को हमने सिलेक्ट कर लेना है नीचे आकर। उसके बाद में I S nine five A को हमें यहाँ पर सिलेक्ट करना है। अब यहाँ से हमें आ जाना है दोस्तों बैक, और बैक आने के बाद में इस ए पी एन को हमें कर लेना है सेव, जो कि सेव का ऑप्शन हो तो सेव कर लीजिए या ऊपर टिक मार के उसको वहाँ से कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर हमारे पास दो ए पी एन सेटिंग हो गई। तो हमने जो अभी सिलेक्ट किया है वो है एयरटेल 5G, तो एयरटेल 5G को सिलेक्ट कर लेना है। अब इसको सिलेक्ट करने के बाद में हमें जो है हमारे फ़ोन को रीबूट या फिर रीस्टार्ट करना पड़ेगा। तो चलिए हम हमारे फ़ोन को रीबूट या रीस्टार्ट कर लेते हैं। फ़ोन को रीबूट और रीस्टार्ट करने के बाद अब जो हमने डिफ़ॉल्ट APN सेटिंग की है 5G वाली, उसका स्पीड टेस्ट हम यहाँ पर कर लेते हैं। इस टेस्ट में आपको क्लियरली पता चल जाएगा दोस्तों कि वाकई में हमारा जो 5G APN setting है वो काम कर रहा है या नहीं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी अच्छा हमारा स्पीड हो गया है, 360-70 प्लस चल रहा है। तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल के ऊपर अगर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और भी इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए। तो आज के लिए इतना ही था, फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखिएगा अपना।